डायबिटीज एक ऐसी बीमारी है जो एक बार किसी को अपना शिकार बना ले तो उम्र भर इसका पीछा नहीं छोड़ती। रोगियों को इस दौरान अपनी सेहत का खास ख्याल रखना पड़ता है, वरना ब्लड शुगर लेवल अनियंत्रित होने का खतरा पैदा हो जाता है। यही वजह है कि मधुमेह के रोगियों को कई तरह के फूड से परहेज करने की सलाह दी जाती है। इनमें से कुछ शाकाहारी चीज भी शामिल है। चलिए जानते हैं कि वो कौन सी सब्जियां हैं जिन्हें डायबिटीज में भूल कर भी नहीं खाने चाहिए। पहला है आलू। आलू को सब्जियों का राजा कहा जाता है, लेकिन इसमें स्टार्च और कार्बोहाइड्रेट काफ़ी मात्रा में पाई जाती है, इसलिए मधुमेह के रोगियों को आलू से बनी चीज़ें जैसे बर्गर, फ्रेंच फ्राइज और चिप्स नहीं खाने चाहिए। दूसरा है मक्का। मक्का खाने के भले ही कितने ही फायदे क्यों ना हो, डायबिटीज़ के मरीजों के लिए इसे दूरी बनाना ही बेहतर है। आधे कप मक्का में ही करीब 21 ग्राम कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, जो सेहत को नुकसान पहुंचा सकता है। तीसरा है हरी मटर। हरी मटर को कार्बोहाइड्रेट और स्टार्च का रिच सोर्स माना जाता है। इसे ज़्यादा खाने से मधुमेह के रोगियों के पाचन तंत्र पर असर पड़ता है, इसलिए बेहतर है कि शुगर की हालत में इसे ना ही खाएं। चौथा है शकरकंद। इस बात में कोई शक नहीं है कि शकरकंद एक बेहतरीन सब्जी है, लेकिन डायबिटीज़ के मरीजों के लिए ये जहर की तरह काम करता है, क्योंकि इसमें कार्बोहाइड्रेट और बीटा कैरोटीन की भरपूर मात्रा पाई जाती है। इसका स्वाद भी मीठा होता है। अगर आप भी डायबिटीज़ के मरीज हैं तो इन सारे सब्जियों से आज ही पीछा छुड़ा लें, वरना आपका डायबिटीज़ और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। ऐसी ही जानकारी पाने के लिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।